आज मैं पालक गोर्स की रेसिपी त्यार करूंगी उसके लिए इंग्रेडियन्स सबसे पहले दो किलो पालक इसे मैंने पानी में बॉइल करके इसका पानी फैंक दिया है आदा किलो गोर्ष ये बीफ का है दो मीडियम साइज के टमाटर नो अदद हरी मिर्च वन टेबल स्पून पिस्जी हल्दी वन टेबल स्पून नमक 1 टेबल स्पून सुरफ मिर्च 1 टेबल स्पून फ्रेश मिल्क्रीम 2 मीडियम साइस की प्यास 2 मीडियम साइस के आलू और 1 कप कुकिंग ओली फ्रेशर कुकर में सबसे पहले मैं कुकिंग ओल अट करूँगी और इसके लीचे मैंने हाई फ्लेम ओन काट दी है प्याज के लूट बचाशाब अजिए इसे अच्छाब होगे, अभरो रहा हैं, बचाशा कने लेएक अच्छाब में आपके लूगी, प्यासब आपके लेएक लिए फकाशा एफिक गोषस राइपिसा बाइब कुछा बचाबाई लेएखकों, प्यासब बचाब अच्छाब वोड़ा से बहुने, जोख से बहुने लाई जोंगी जाए। में लाई कोलब अमेक कर दूँगा तमाटर, हारी निष्ट, सुरक निष्ट, जोच लिए। हल्दी, नमस, अब्रग्योसन काप्वेश, यह मार मेंड हाफ टेबल स्कून है और इसे इसके से निस्पर लोगी मैं अच्छे से मिक्स करने के बाद अब में इसके अंदर एक मख पानी आट कर दूँगी गोष्ट गिलाने के लिए पानी आट करने के बाद अब में इसका प्रेशर लगा दूगी गोष्ट गिलाने के लिए बारा मिंट का मैंने से ट्रेशर लगाया था बोश्ट अपी बन गल गया अब मैस के अंदर मिल्क क्रीम एड कर दूँगी अच्छे से मिक्स कर दूँगी अच्छे से इसे मैं भूल रही हूँ अब इसके अंदर मैं आलो एड कर दूँगी अब इसके अंदर मैं इसे थोड़ा से भूने इसके नीचे मैंने फ्लेम हाई कर दिया है अब मैं इसके अंदर पालक आड कर दूँगी अब इसके अच्छे से मिक्स कर दूँगी अच्छे से मिक्स कर दूँगी अब मैं इसका ठकन लगा के रख दूँगी अलो गणने के लिए और फिर षाधी पालक भी तैयाब मैं तो इसके नीचे लएम मीडियम रख भी आ 25 मिंट मैंने इसे मीडियम फ्लेम पे पकने के लिए रखा था अब मैं इसके निचे फ्लेम बन कर दूँगी आलू भी कर गए है और पालक भी बन गेते आ रहे हैं यह देखें अब मैं इसके अंदर कसूरी सोखी मिथी अड़ करोंगी कसूरी सोखी मिथी एड़ करके अब मैं इसके अड़कन लगा कर रखते हूंगी अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इसको लाइप करें और इसको शेयर करें और मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें अलाफ़े झाल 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 झाल